हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल Rupali Rath Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और मैं हूँ Rupali. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ वेजिटेबल चॉप की रेसिपी, जो कि उड़ीसा में स्ट्रीट फूड में मिलता है। तो चलिए देख लेते हैं वेजिटेबल चॉप बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। देखिए यहाँ पे मैंने बॉइल्ड आलू लिया है। यहाँ पे लगभग मैंने सात आठ आलू लिया है। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से लीजिएगा। उसको बॉईल करके छिलका निकाल दिया है। और यहाँ पे देखिए मैंने लिया है गाजर, जिसको मैंने ऐसे काट लिया है। बीटरूट लिया है, जिसको भी मैंने काट लिया है। दो गाजर और एक बीटरूट मैंने यहाँ पे लिया है। और दो प्याज को मैंने यहाँ पे काट के लिया है। और यहाँ पे देखिए अदरक लिया है मैंने, थोड़ी सी अदरक को मैंने काट लिया है, हरी मिर्च लिया है। और उसके बाद देखिए सूखे मसाले देख लेते हैं। सूखे मसाले में सबसे पहले यहाँ पे देखिए धनिया पाउडर है और यहाँ पे नमक है और वहाँ पे है कश्मीरी चिली पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और जीरा पाउडर। ये सारे सूखे मसाले हम यूज़ करेंगे। और ये देखिए वेजिटेबल चॉप की रोल के लिए मैंने यहाँ पे सूजी लिया है और वर्मिसेली लिया है। ब्रेड क्रम्स हो तो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने सूजी तो घर पे अवेलेबल रहता है इसलिए सूजी लिया है और थोड़ा सा वर्मिसेली लिया है। और यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर को पानी में मिला के ऐसे एक बना लिया है बैटर, जिसमें हम डीप करके चॉप को फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से। और सबसे पहले हम आलू को स्माश कर लेते हैं। और ये जो बॉइल्ड आलू मैंने लिया है इसको स्माश कर लेते हैं सबसे पहले। उसके बाद हम मसाले की प्रिपरेशन करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने आलू को स्माश कर लिया है। इस तरह से बॉइल्ड आलू को मैंने स्माश कर लिया है। तो चलिए अभी मसाले की प्रिपरेशन हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कढ़ाई लिया है, वहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए बिठा दिया है। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम डालेंगे हरी मिर्च। और यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च लिया है। हरी मिर्च और अदरक को सबसे पहले डालेंगे और अदरक का खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और स्वादिष्ट भी लगता है, इसलिए अदरक अदरक का इस्तेमाल मैंने किया है। और आप चाहे तो लहसुन भी डाल सकते हैं। तो देखिए अभी आ, मैंने थोड़ा सा हरी मिर्च और अदरक को अच्छे से डाल लिया है। इसको थोड़ी देर में भूनूंगी, उसके बाद मैं प्याज को ऐड करूँगी। देखिए मैं भून रही हूँ और उसके बाद मैं प्याज को ऐड करूँगी इसमें।
देखिए यहाँ पे मैंने प्याज को ऐड कर लिया है और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको पकाएंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे से हम पकाएंगे ताकि प्याज का कलर जो है अच्छे से पक जाए तो अच्छा स्वाद आता है। और प्याज पकने के बाद जो वेजिटेबल्स हमने लिया है, क्योंकि ये वेजिटेबल चॉप है तो वेजिटेबल्स का होना तो ज़रूरी है। तो जो वेजिटेबल्स हमने लिया है वो डालेंगे। देखिए यहाँ पे बीट रूट और कैरेट मैंने लिया है तो प्याज हो गया है। और उसके बाद बीट रूट और कैरेट को हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से पकाएंगे और एक अच्छा सा मसाला हम प्रिपेयर करेंगे। देखिए मैंने डाल लिया है और इसको चलिए थोड़ी देर भून लेते हैं। बीट रूट और कैरेट को प्याज के साथ थोड़ी देर हम भून लेंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरी वीडियो को फुल वॉच करिए और सपोर्ट करिए और मेरी तरफ से मैं आप सभी को सपोर्ट करूंगी, तो प्लीज़ सपोर्ट करिए, आपके सपोर्ट की भारी मात्रा में ज़रूरत है। तो यहाँ पे देखिए और लगभग थोड़ा सा भून चुकी हूँ मैं बीट रूट और गाजर को। अब हम सारे सूखे मसाले, जो सारे सूखे मसाले हमने लिया था उसको हम डाल देंगे। सारे सूखे मसाले हम इसमें मिला लेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। तो इसको अच्छे से भून लेंगे और मसाला का तो बहुत अच्छा स्वादिष्ट और ये बहुत चटपटा लगता है। और ओडिशा में स्ट्रीट फूड है और बहुत पसंद करते हैं लोग इसको खाना और आजकल तो हर जगह मिलने भी लगा है। तो ये देखिए बहुत चटपटा सा स्वाद आता है और इसमें थोड़ा आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और चाट मसाला मेरे पास तो नहीं था, नहीं तो आमचूर पाउडर ऐड कर सकते हैं, वो भी मेरे पास अवेलेबल नहीं था। तो उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे जो आलू को स्माश करके रखा था इसको मिला के एक अच्छे से मसाले मैंने प्रिपेयर कर लिया है। देखिए इस तरह से बॉयल्ड आलू को मैंने उस मसाले में मिक्स कर लिया है, अच्छे से इसको मिला लिया है। कुछ इस तरह से कलर आ जाता है। और vegetable chop में हम बीट रूट का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करते हैं कलर के लिए और बहुत अच्छा लगता है। देखिए अभी हो गया है मसाला प्रिपरेशन, इसको हम ठंडा करने के लिए छोड़ेंगे। ठंडा होने के बाद हम चॉप की प्रिपरेशन शुरू करेंगे। देखिए यहाँ ठंडा हो रहा है अच्छे से और इसको मैंने प्लेट पे निकाल लिया मसाले को ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए और हम चॉप की प्रिपरेशन शुरू कर सके। देखिए अच्छे से ठंडा हो रहा है क्योंकि गरम-गरम हम नहीं कर सकते, थोड़ा सा हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसकी चॉप की प्रिपरेशन करना शुरू करेंगे। तो देखिए मैं इस तरह से मसाले को हाथ में लेके इस शेप में दे रही हूँ, ओवल शेप में। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, लेकिन मार्केट में ऐसे ही मिलता है, इस शेप में ही मिलता है। तो देखिए यहाँ पे मैं तैयार करके रख रही हूँ। तो मार्केट में इसी शेप का ही वेजिटेबल चॉप मिलता है, तो इसलिए मैं इस तरह से बना रही हूँ। इसको हाथ में लेना है थोड़ा-थोड़ा सा और अच्छे से एक चॉप की शेप इसको दे देना है ओवल शेप में। आप राउंड भी कर सकते हो, लेकिन मार्केट में जैसा मिलता है मैं वैसे ही बना रही हूँ।
तो देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से चॉप की तैयारी कर चुकी हूँ और एक एक करके मैं यहाँ पे रख रही हूँ। सबसे पहले हम इसको बना लेंगे और रेडी करेंगे, उसके बाद इसको हम फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक एक चॉप मैं इस तरह से रेडी करके रख रही हूँ। देखिए कलर कितना अच्छा दिख रहा है कलर, और बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी लगता है। उसके बाद चलिए हम रोल करते हैं जो सूजी और वर्मिसेली हमने रखा था चॉप को, उसके अंदर इस तरह से हम रोल करेंगे। देखिए इस तरह से हम रोल करेंगे और एक एक बना के हम रेडी करके रख लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से मैंने रोल कर लिया है और सारे चॉप को इस तरह से रोल करके हम इसको रख देंगे। देखिए साइड में मैंने सारे बना रही हूँ, ऐसे एक एक रोल करके रख रही हूँ। अगर आपको इसको सेव करके रखना है, मतलब आप कल यूज़ करना चाहते हो, तो इसी तरह से आप रोल कर लेना और इसको एयर टाइट कंटेनर में डाल के फ्रिज में रख सकते हो। बाद में इसको तल के भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, खा सकते हो। तो ये रहता है, कुछ ख़राब नहीं होता है। तो देखिए इस तरह से मैंने रोल कर लिया है और सारे चॉप को मैं इस तरह से बना के रेडी करके रख रही हूँ। देखिए इस तरह से कितना यम्मी दिख रहा है ना। तो इस तरह से सारे चॉप को रेडी कर लेंगे। अभी फ्राई करने के लिए कैसे फ्राई करेंगे, तेल गरम हो रहा है, एक एक चॉप को हम लेंगे और इसको कॉर्नफ्लोर जो पानी मिला के रखा था उसमें डिप करेंगे, फिर डबल कोटिंग करेंगे सूजी में, डबल कोटिंग करके उसको हम तलेंगे। देखिए मैंने कॉर्नफ्लोर में मिलाया, उसके बाद डबल कोटिंग कर रही हूँ और उसके बाद मैं ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। देखिए ऑयल है यहाँ पे और इसको फ्राई करेंगे। तो इसी तरह से फ्राई करके हम निकाल लेंगे और हमारा टेस्टी टेस्टी स्वादिष्ट Vegetable Chop बन के तैयार। देखिए Vegetable Chop बन के तैयार है, इसको बनाइए और कैसा लगा मुझे बताइए और मुझे इंस्टा पे भी फॉलो करिए। चलिए मिलते हैं अच्छे से न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।